नमस्कार मित्रों, मैं मित्र स्वागत करता हूँ आपके से आपके अपने चैनल पर। तो देखिए, आज का जो विषय है वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि बांसुरी में step by step हमको क्या चीज़ सीखने के बाद क्या चीज़ सीखनी चाहिए, किस चीज़ के बाद किस चीज़ को सीखनी चाहिए, इस विषय पर हम अपनी तरफ से बात रखेंगे, है ना। और उससे पहले विशेष सूचना यह है कि अगर आपको हमारा पढ़ाया हुआ समझ में आता है तो आप हमसे पर्सनली क्लास भी ले सकते हैं। ये व्हाट्सअप नंबर पे आप संपर्क कीजिए और आप हमारी एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर लीजिए। उसमें हम कुछ पेड कोर्स हैं, कुछ फ्री कोर्स हैं, तो आप वहाँ से भी सीख सकते हैं। तो देखिए, शुरुआत कहाँ से होती है? शुरुआत होती है सबसे पहले बांसुरी में फूंक मारने से। पहले आपको सही तरीके से फूंक मारनी आनी चाहिए, जिस जो हमने सिखाई रखा है, एक एक चीज़ हमने अपने चैनल में बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से बताई हुई है। अगर आप नीचे से ऊपर की तरफ देखना शुरू करेंगे तो आपको पता लग जाएगा। तो सबसे पहले आपको फूंक मारने पे थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए, फोकस करना चाहिए। जब फूंक लगानी आ गई तब बांसुरी को सही पकड़ने में और सही पोजीशन को कैसे करेक्ट करके रखना है उस पर रियाज करना चाहिए। जब वो भी हो जाइए, क्योंकि इतना बड़ा तो काम है नहीं, जब वो भी हो जाएगा तब आप तानपुरे पर स्वर लगाना शुरू कीजिए। जैसे सारे गामा पाधा ने सा, पहले सा को ही सा को लगाइए, सही से बिल्कुल करेक्ट तरीके से तानपुरे पर लगाइए। इस पर भी हमारी वीडियो है। तानपुरे पर रे का रियाज कीजिए दस दस पंद्रह पंद्रह मिनट कम से कम। जो उस्ताद लोग होते हैं वो तो अपने विद्यार्थियों से जो है, जिन जिनका जीवन ही बांसुरी के लिए समर्पित है, वो तो छः छः सात सात आठ आठ घंटे तक भी सा का रियाज करते हैं। हम भी चौदह चौदह घंटे तक सा का रियाज करते थे, फिर रे का रियाज, फिर गा का रियाज, ऐसे। तो सही से पहले आपके एक एक सुर बांसुरी में बिल्कुल करेक्ट पिच पे बजे, सही से आवाज़ आए, बिल्कुल स्ट्रेट, बिल्कुल तानपुरे पर लगने चाहिए। जब ये भी हो जाए तब धीरे धीरे ताल के साथ सरगमों का रियाज करना चाहिए। अलग अलग सरगमें, सपाट पलटे, सारे गामा पाधा ने सा सा ने दा पा मा गा रे सा, सारे गामा रे गामा पा गामा पा धा, ऐसे अलग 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 अलंकार, लगभग पंद्रह बीस अलंकार पे आपकी उंगलियां बहुत अच्छी चलनी चाहिए। बीस बी पी एम, तीस, बीस बी पी एम से लेकर के और दो दो तीन तीन चार चार पाँच पाँच छः छः सौ बी पी एम तक आपकी सरगमें बिल्कुल करेक्ट बजनी चाहिए, जो कि हमने भी आपको अपने वीडियोस में बताया हुआ है कि कैसे बजाएं। उसके बाद थोड़ा थोड़ा meend का रियाज करना चाहिए। जब आपकी सरगमें ठीक ठाक बजने लग जाती है फिर meend का रियाज कीजिए। फिर उसके बाद उसी में gamak का रियाज कीजिए। शुद्ध सरगम में gamak का रियाज है ना, ज़्यादा कठिन भी नहीं है, आसान है। तो जब उसके बाद जब वो भी ठीक ठाक लेवल पर बजने लग जाएंगे तो तब अलग अलग थाटों में उन सरगमों को डालिए, अलग अलग थाटों में उन सरगमों को बजाइए। फिर उसमें भी meend का रियाज कीजिए, gamak का भी रियाज कीजिए। इस दौरान आप कुछ गाने सीख सकते हैं, दो चार पाँच छः गाने, है ना, वो इतने इतने में कोई दिक्कत नहीं होती, प्रोग्रेस ही होती है, कोई गड़बड़ भी नहीं है। पर हाँ, अगर आप गानों पर ही ज़्यादा ध्यान दिए हुए हैं और थाटों पर इन पर आपने ध्यान नहीं दिया, सरगमों पर ध्यान नहीं दिया, तो आप आगे जा कर के लटक जाते हैं।
तो कोशिश करनी है कि जड़ से ही, शुरुआत से ही एक किनारे से एक किनारे तक करते जाइए। पहले ही उल्टा सुल्टा रियाज अगर आप कर दें, अगर आपकी फूक ही सही नहीं हो और आप gamak का रियाज कर रहे हैं, अगर आपकी सरगमें ही ठीक नहीं हो और आप gamak का रियाज कर रहे हैं, तो तब वो सारा गड़बड़ हो जाता है। आगे जा कर के आप उलझ जाते हैं। तो बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से ही आगे बढ़ना चाहिए। फिर जैसे दो चार बेसिक राग भी आप सीख सकते हैं, राग भोपाली, राग यमन, राग दुर्गा, मतलब कुछ कुछ राग आप सीख सकते हैं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। वो भी नॉर्मल बंदिशें। जब आप उसके बाद जब आपके हाथ gamak meend वगैरह से बिल्कुल ज़बरदस्त तैयार हो जाएंगे, थाट वगैरह से जब आप ज़बरदस्त हो जाएंगे, तो शायद तब तक इतना रियाज आपका हो जाएगा कि आपको सुनते ही कोई भी स्वर ऑब्जर्वेशन में आपको पता लग जाएगा। और ये बहुत लंबा रियाज हम बता रहे हैं, ये ऐसे नहीं होगा एक एक दिन में, एक एक महीने में, छः छः महीने में, कम से कम तीन तीन चार चार साल तक पहुंच गए हम। तो जब ये भी बजने लग जाएगा तब आपको प्रॉपरली सही तरीके से रागों में जाना चाहिए। हमारे हिसाब से रागों में आपकी मर्जी है, आप गाने भी बजा सकते हैं, लेकिन देखिए राग, एक ही राग से लाखों गाने निकलते हैं, लाखों हज़ारों गाने बनते हैं। तो हम उन लाखों गानों की जगह अगर सोचें, अगर पूरे राग को अगर हमने जी लिया तो, अब जैसे हमें सच बताएं तो हमें गाने बजाने में बिल्कुल भी मज़ा नहीं आता, इंटरेस्ट नहीं आता। जब से हमको राग वगैरह के बारे में पता लगा, आलाप सीखिए, राग विस्तार करना सीखिए, अलग अलग ताने, अलग अलग आलाप अपने हिसाब से बनाइए, राग का विस्तार कीजिए अपने दिमाग से, याद करके नहीं, दिमाग से। meend, gamak, kan, खटका, murki, ये सब चीज़ है। और मानिए अगर आपने इतना तक कर लिया तो ये समझिए फिर धीरे धीरे आप अच्छे लेवल पर जाएंगे, अच्छे लोगों से मुलाकात होगी, शायद आपको वेस्टर्न में अगर कोई प्रोग्राम मिलेंगे, कुछ बड़े अच्छे लोगों के पास अगर आप चले जाएंगे तो फिर तो ये है कि सीखने की कोई लिमिट नहीं है, आप जितना सीखेंगे उतना अच्छा सीखते जाएंगे। लेकिन ये सिस्टमेटिक तरीके से हम आपको बता रहे हैं कि पहले ऐसा करना चाहिए, ऐसा करना चाहिए। बीच बीच में कभी अगर ज़्यादा ही मन है तो कभी एक दो गाने सीख लिए, तो गाने भी ऐसे नहीं कि बिल्कुल नॉर्मली बजाने लायक। जब किसी गाने को भी सीखना है तो उस पर कोशिश कीजिए कि पूरा एक एक डेढ़ डेढ़ महीने तक ठीक ढंग से एक एक बारीकी को सुनिए। जब आप कम से कम पाँच सौ बार सुनेंगे तब से उसको रियाज करना शुरू कीजिए। ये बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें हैं, ये बारीक बारीक चीज़ें हैं, इन पर कोई भी ध्यान नहीं देते। लेकिन अगर आप ऐसा करेंगे तो गारंटी है आपको बांसुरी आ ही आ जाएगी। ठीक है जी, बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से आपको ऐसे ही सीखना चाहिए। फिर बाकी तो ये है कि एक ही राग में आपका पूरा जीवन भी लग जाता है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि हमने पूरा जीवन लगाना है। कम से कम एक राग को दो तीन चार पाँच महीने, चार चार पाँच महीने, छः महीने तक चलाइए, कोई दिक्कत नहीं। एक साल में आपको दो या तीन राग आए, लेकिन अगर वो भी ज़बरदस्त आ गई, स्टेज परफॉर्मेंस के हिसाब से उन रागों को बनाइए। ऐसा नहीं कि काम चलाओ, कि स्टेज में बजने लायक कि आप उसको आधे घंटे तक प्रेजेंट कर रहे हैं, अब याद बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, वो तुरंत लाइव बनना चाहिए माइंड में। अगर ऐसा आप कर पाए तो सब समझिए कि आपको कुछ हद तक वो आ गया है।
बाकी तो जहाँ परफेक्शन की बात है वहाँ आप बीस साल लगाइए एक ही राग में, वो परफेक्ट है तो और भी परफेक्ट होगा, है ना, उसमें कमी नहीं होगी। ऐसा आप रियाज कीजिए, ये सब कुछ रियाज कीजिए और ये सारा कुछ हमारे चैनल में भी उपलब्ध है, है ना। तो आप इनको सीखिए। देखिए अब राग ही राग सीखने में, एक ही राग को बहुत बारीकी से सीखने में काफ़ी कुछ करना पड़ता है। आलाप, जोड़, झाला, अलग अलग लयों की बंदिशें हो जाती हैं, अलग अलग चीज़ें होती हैं, ताने होते हैं, आलाप होता है ना, तालबद्ध आलाप, निबद्ध आलाप। तो एक ही राग को करने में बहुत टाइम लग जाता है, लेकिन बेसिक अगर आपका क्लियर है तब ज़्यादा दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर बेस पे अगर आपने थाटों पे, सरगमों पे ध्यान नहीं दिया, meend पे, gamak पे अगर ध्यान नहीं दिया, तो फिर आगे जा कर के आपको दिक्कत आती है। तो इसका रियाज कीजिए, है ना, और आगे बढ़ते रहिए। ठीक है जी, नमस्कार।